एक प्रकार से ये सारा कार्य जो हुआ, एक ईश्वर का आशीर्वाद भी इसमें मिला है, क्योंकि अच्छा कार्य जब करते हैं तो लोग जुड़ते हैं। आज कई लोगों ने इसमें मदद की। हमारे जो केंद्र सरकार के पीएसयूज है उन्होंने भी हमको इसमें मदद की और इतना बड़ा कार्य यहाँ पर खड़ा हुआ। लेकिन इस कार्य से अभी हम पूरे तरीके से संतुष्ट नहीं है, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि जो भी कैंसर में दुनिया में सबसे आधुनिकतम ट्रीटमेंट हो, वो ट्रीटमेंट यहाँ पर आनी चाहिए। अभी हम लोग प्रयास कर रहे हैं, प्रोटॉन बीम की ट्रीटमेंट हम लोग यहाँ लाना चाहते हैं, कार्बन आयन की ट्रीटमेंट जो शायद पूरे वर्ल्ड में 10 या 12 जगह है, उसको भी हम लोग यहाँ पर लाने वाले हैं, उसकी भी हम लोग तैयारी कर रहे हैं। तो जो भी कैंसर के क्षेत्र में सबसे आधुनिकतम ट्रीटमेंट है, उस ट्रीटमेंट को हम लोग यहाँ पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये सारी चीजें बिल्कुल अफोर्डेबल हो, जो पे कर सकते हैं वो पे करें और जो नहीं कर सकते हैं उनकी जितनी व्यवस्था हम कर सकते हैं, जितने कम शुल्क में हम कर सकते हैं, उतनी व्यवस्था हम करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ साथ अब आने वाले दिनों में यहाँ पर एक बड़ी धर्मशाला भी हम लोग तैयार कर रहे हैं, क्योंकि दूर दूर से पेशेंट आते हैं, उनके घर के लोगों को रहने की व्यवस्था नहीं होती। और मुंबई में तो हम लोग देखते हैं कि कई बार बहुत अड़चने उनको सामना उनका करना पड़ता है। यहाँ पर भी मध्य भारत से पेशेंट आ रहे हैं और केवल मध्य भारत से नहीं, साउथ इंडिया से भी पेशेंट यहाँ पर आ रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पर एक धर्मशाला का भी निर्माण करेंगे ताकि उनको रहने की वहां पर व्यवस्था हो और उनके patients का वो ठीक ढंग से ख्याल जो है वो रख पाए। इसके साथ साथ दो और सेंटर हम लोग यहाँ पर खोलना चाहते हैं। विशेष रूप से चूंकि यहाँ पर अभी बीएमटी का भी काम अगले तीन महीने में शुरू होगा और बीएमटी के साथ साथ जो ब्लड रिलेटेड डिसीजेस है उसमें विशेषता विदर्भ में थैलेसेमिया और सिकल सेल, ये दो जो बीमारियां हैं ये बहुत बड़े पैमाने पर हमको दिखाई पड़ती है और इसमें भी बहुत लंबी ट्रीटमेंट है और काफी गरीब लोगों को इसका सामना करना पड़ता है। सरकार की ओर से भी हमारे मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में हम कुछ फैसिलिटीज खड़ी कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पर भी हम लोग थैलेसेमिया और सिकल सेल के सेंटर्स आने वाले दिनों में शुरू करना चाहते हैं ताकि उसका रिसर्च भी हो और उसकी ट्रीटमेंट भी यहाँ पर हो। उसकी भी शुरुआत हम लोग निश्चित रूप से जल्दी ही करेंगे। विशेष रूप से हमारे डॉक्टर आनंद पाठक जी, इनका हमेशा ये कहना होता है कि आपने इसका नाम रिसर्च इंस्टीट्यूट रखा है तो इसमें रिसर्च होना ही चाहिए। और हम लोग भी ये मानते हैं कि अनुसंधान के सिवा हम लोग नए ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल तैयार नहीं कर सकते, इसलिए बहुत ही डेडिकेटेड इस प्रकार की यहाँ पर ये सारी अनुसंधान की फैसिलिटी हम लोग निश्चित प्रकार से तैयार कर रहे हैं कि जिसमें बड़े पैमाने पर जो इस फील्ड के लोग हैं वो सारे लोग यहाँ आकर अनुसंधान कर पाए और नए नए प्रोटोकॉल तैयार कर पाए, नए नए ट्रीटमेंट्स हम लोग लोगों को दे पाए। और उसके लिए हम लोग जो भी एक हमारे सारे कैश फ्लो में जो भी हम डेडिकेटेड एक उसका हिस्सा उसके लिए रखना चाहते हैं। वैसे भी ये कोई प्रॉफिट अर्न करने के लिए तो तैयार नहीं हुआ है, सेवा करने के लिए तैयार हुआ है, इसलिए कभी उसकी चिंता तो की नहीं है, लेकिन जब तक डेडिकेशन के साथ अनुसंधान नहीं होता तब तक मुझे ऐसा लगता है कि ये सारा कार्य हम लोग निष्पादित नहीं कर पाएंगे।